हमारी जो मोटरसाइकिल की फ्रंट सस्पेंशन होती है, कन्वेंशनल सस्पेंशन जिसको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन भी बोलते हैं, उसको Rebuild करने की प्रोसेस इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। मतलब जो सस्पेंशन है उसको मोटरसाइकिल से कैसे अलग करें, साथ ही साथ उसको डिसमेंटल कैसे करें, उसके बाद में क्लीनिंग की क्या प्रोसेस रहती है, क्या-क्या चीज़ें हैं जो कि हमें चेक करनी रहती हैं suspension rebuild करते टाइम, एंड लास्ट में फिर उसको असेंबल कैसे करें। साथ ही साथ कुछ ऐसी टिप्स एंड ट्रिक्स जो कि आपकी इस प्रोसेस को ईजी कर पाएँ, इन सभी के बारे में इस वीडियो में बात होने वाली है। So hey guys, welcome back to the channel. My name is Jeet and without wasting much time let's get started. लेकिन उससे पहले मैं बात करना चाहूँगा इस वीडियो के स्पॉन्सर की, जो कि हैं skf seals. skf पिछले 100 साल से ग्लोबल लीडर मैन्युफैक्चरर है, जो कि बैरिंग्स के साथ साथ सील भी मैन्युफैक्चर करते हैं। skf हर टाइप के व्हीकल्स के लिए सील्स बनाता है। ये सील्स मेड इन india हैं, जो कि इनकी मैसूर फैक्ट्री में बनती हैं, और skf seals global quality standards के साथ आती हैं। इन सील्स का सबसे बेस्ट पार्ट ये है कि ये india के कई ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरर्स के व्हीकल्स में फिटेड आती हैं। कई बार हमने देखा है कि ओरिजिनल ओई फिटेड और आफ्टर मार्केट प्रोडक्ट्स में क्वालिटी स्टैंडर्ड में डिफरेंस रहता है, लेकिन skf seals जो आफ्टर मार्केट में मिलती हैं वो भी बेस्ट क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के साथ आती हैं। एंड फर्दर डिटेल्स के लिए आप डिस्क्रिप्शन चेकआउट कर सकते हैं। एंड अभी बैक टू द वीडियो. तो सबसे पहले हम रिमूव करेंगे फ्रंट व्हील, जिसके लिए हमें जो एक्सल नट है उसको लूज करना पड़ेगा। Here we go. And उसके बाद ये जो असेंबली है इसको हम साइड में कर देंगे एंड हमारा जो फ्रंट व्हील है वो आउट हो जाएगा। उसके बाद बारी आती है हमारा जो फ्रंट मडगार्ड है उसको रिमूव करने की। तो उसके लिए इसके इसमें 10 मिलीमीटर के चार आपको बोल्ट्स मिलेंगे, दो इस साइड है, दो दूसरी साइड है, उनको रिमूव करना है। उसके बाद हमें डैम्पर रोड का एक एलन का बोल्ट आता है नीचे की साइड, उसको लूज करना पड़ेगा। तो उसके लिए सबसे पहले हम एक्सल का जो बोल्ट है वो दूसरी fork ट्यूब से पास थ्रू करेंगे एंड उसको यहाँ तक लेकर के आएंगे। ऑल द वे हम इसको इंसर्ट नहीं करने वाले हैं। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं ताकि जो fork लेग्स हैं वो आपस में एक दूसरे को लॉक कर लें, जिससे कि जो बोल्ट है उसको लूज करते टाइम जो fork लेग है वो रोटेट ना करे। So insert the tool, fork tubes को अलाइन रखेंगे एंड फिर इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करके लूज कर लेंगे और ये लूज हो गया। इसको लूज इसीलिए करना है, पूरा रिमूव नहीं करना है, अदरवाइज जो fork oil है वो निकलने लग जाएगा। कुछ केसेस में ये जो बोल्ट है ये लूज नहीं होने वाला है, उसके लिए जो दूसरा मेथड है वो इस वीडियो में आगे आपको देखने को मिल जाएगा। फिर हमारी जो सस्पेंशन है उसको ट्रिपल टी में होल्ड करने के लिए ऊपर की साइड एक प्लेट लगी रहती है जिसको क्राउन प्लेट भी बोलते हैं। एक बोल्ट यहाँ पर है, दूसरा बोल्ट सेम दूसरी साइड मिलेगा। तो ये जो दोनों बोल्ट्स हैं इनको हमें ऑल द वे रिमूव करना है। उसके बाद में यहाँ पर ये दो 13 मिलीमीटर के बोल्ट्स हैं जो कि ट्रिपल टी की हेल्प से जो सस्पेंशन है उसको नीचे की साइड से लॉक करके रखते हैं। तो अभी हम इन दोनों बोल्ट्स को सबसे पहले लूज करेंगे।
एंड अभी हमें ये जो ऊपर की साइड आपको नट दिख रहा है, नट या बोल्ट जो भी आप इसको समझना चाहें, इसको लूज करना है। सबसे पहले इसकी पोजीशन हमने एडजस्ट कर ली, उसके बाद में हम फिर से जो 13 मिलीमीटर का बोल्ट है उसको टाइट कर लेंगे, जिससे कि जो ट्रिपल टी है वो अपनी ग्रिप है वो जो fork ट्यूब है उस पर कर पाए। एंड अभी हम ये जो नट है इसको लूज कर सकते हैं। इसको हम रिमूव करेंगे बट बाद में, अभी के लिए जो 13 मिलीमीटर का बोल्ट है उसको ऑल the way remove कर लेंगे एंड फिर जो fork ट्यूब है उसको स्लाइड आउट करके निकाल लेंगे। ऑलराइट, सो अभी सबसे पहले जो टॉप कैप है उसको रिमूव करेंगे। There we have it. उसके बाद ये आ गया स्पेसर एंड अभी निकालते हैं जो स्प्रिंग है उसको। स्प्रिंग को निकालते टाइम अगर आपकी सस्पेंशन पहले कभी भी डिसमेंटल नहीं हुई है तो उसकी जो डायरेक्शन है उसको नोट कर लें। बाकी मोस्ट केसेस में यही होता है कि स्प्रिंग की कॉइल्स जिस साइड ज़्यादा पास होती हैं वो नीचे की तरफ होती है एंड जिस साइड कॉइल्स दूर होती हैं वो ऊपर की तरफ रहता है। अब बारी आती है जो fork oil है उसको रिमूव करने की। तो सबसे पहले जितना oil नॉर्मली निकलता है वैसे आप निकाल लें। उसके बाद जो fork ट्यूब है उसको आप बैक एंड फोर्थ मूव करके जो बचा हुआ oil है उसको निकाल सकते हैं। एंड अभी जो fork ट्यूब है उसको ऑल the way बाहर की साइड पुल आउट करके यहाँ पर होल्ड रखेंगे एंड अभी जो डैम्पर रोड का बोल्ट है उसको ऑल the way remove कर लेंगे। इसके साथ में एक कॉपर का वॉशर भी आना चाहिए था जो कि नहीं आया, which means कि वो यहाँ पर अटका हुआ है, तो उसको हम माइंड में रखेंगे, इनकी क्लीनिंग वगैरह करते टाइम उसको निकाल लेंगे। अभी जो fork ट्यूब है उसको all the way slide out करके fork लेग में से कुछ इस तरीके से निकाल लेंगे। एक ये नीचे की साइड आपको स्पेसर या फिर स्लीव टाइप चीज़ मिलेगी। उसके बाद में जो डैम्पर रोड है उसको इस तरीके से स्लाइड करके इस साइड से निकालना है। इसके साथ एक छोटी सी स्प्रिंग आएगी। एंड अभी निकालेंगे जो डस्ट कैप है उसको। फिर oil seal की सर्क्लिप को एक Screwdriver की हेल्प से कुछ इस तरीके से प्राई आउट करके निकाल लेंगे। एंड अभी लास्ट में बारी है हमारी जो oil seal है उसको रिमूव करने की। तो उसके लिए जो fork लेग का ये वाला सेक्शन है इस पर एक कपड़ा रखेंगे एंड फिर एक फ्लैट हेड Screwdriver की हेल्प से उसको ऊपर की तरफ पुश करेंगे। जो oil seal है उसमें पूरा ऑल the way 360 हमें इवनली पुश करना है, जिससे काफ़ी स्मूथली रिमूव हो जाएगी। There we go. इसको निकालते टाइम हमें जल्दबाजी इसलिए नहीं करनी है because जो Screwdriver है उससे ये जो वाल है ये डैमेज हो सकती है एंड उसके बाद जो oil seal है वो प्रॉपरली अपनी पकड़ नहीं करेगी एंड जो fork oil है वो लीक होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर एक नीचे की साइड कुछ इस तरीके का वॉशर या स्पेसर जो भी आप बोलना चाहें वो लगा रहता है। हमारी जो fork डिसअसेंबली है वो इतनी ही थी। अभी हमें इन सारी चीज़ों को अच्छे से क्लीन करना है। दोनों shocker आपको एक साथ repair करने हैं, तो उस टाइम पे एक पुरानी oil seal को आप ज़रूर से क्लीन कर लें, उसके पीछे एक स्पेसिफिक रीज़न है वो बाद में बता दूंगा। उसके अलावा इन सारी चीज़ों को आप चाहें तो डीजल से वॉश कर सकते हैं, चाहें तो पेट्रोल से वॉश कर सकते हैं। मेक श्योर आप इसको पेट्रोल या डीजल से वॉश ना करें। अगर ये पार्ट आप वॉश करने वाले ही हैं, ज़्यादा गंदा हो रखा है या ऐसा कुछ, तो आपको ये रबर की जो ओरिंग है ये निकाल लेनी है।
अगर आप इसको पेट्रोल या डीजल से वॉश कर देते हैं तो फिर आपको इस रिंग को change करना पड़ेगा, जो कि थोड़ी मुश्किल होती है मिलना, इसलिए। तो अभी इन सारी चीज़ों की क्लीनिंग करता हूँ एंड उसके बाद इंस्पेक्शन का जो पार्ट है वो स्टार्ट करेंगे। तो एज you can see मैंने सारी चीज़ों को क्लीन कर लिया है एंड प्रॉपरली इनको वैसे ही अरेंज कर दिया है जैसे इनको असेंबल करते टाइम लगाना है। उसके बाद बात करें सबसे पहले fork ट्यूब की, तो इसमें आपको मेक श्योर करना है कि जहाँ पर ट्रिपल टी का क्लैंप लगता है उससे नीचे का जो पार्ट है सस्पेंशन का वो इस तरीके से स्क्रैच ना हो। इसमें आप क्लियरली देख सकते हैं ये दूसरी fork ट्यूब है किसी और बाइक की जो हमने replace करी थी, तो इसमें ये वेयर एंड टेयर हो रखा है। ये रस्ट तो खैर इसको हमने बाहर छोड़ दिया था तब आ गया, बट ये जो आप देख रहे हैं ये क्रोम डैमेज होकर के ये थोड़ा थोड़ा कोपरिश कोपरिश कलर जो दिख रहा है, ये वेयर एंड टेयर अगर आपकी fork ट्यूब में हो चुका है तो आपको fork ट्यूब है उसको replace करने की जरूरत है। उसके बाद में बारी आती है जो स्प्रिंग है उसकी, तो या तो आपके पास इसकी शॉप मैनुअल वो होनी चाहिए मोटरसाइकिल की, उसमें स्पेसिफिक लिखा हुआ होता है कि स्प्रिंग की जो ये लेंथ है ये कितनी तक आप इसको चला सकते हैं। मतलब ये जो स्प्रिंग है ये ओवर the time compress हो करके थोड़ी बहुत तो छोटी होती है, तो वो एक लिमिट होती है, उस लिमिट तक ये वेयर आउट हो रही है, मतलब छोटी हो रही है तब तक तो ठीक है, लेकिन अगर लिमिट से ये ज़्यादा छोटी हो गई है तो फिर आपके सस्पेंशन में प्रॉब्लम्स आने के चांसेस रहते हैं। मेरे पास वो नहीं है प्लेटिना 110 के लिए, तो उसका आइडिया आप ऐसे लगा सकते हैं कि ये जो स्प्रिंग है इसको लेकर के जाइए सर्विस सेंटर पर, उनसे दूसरी स्प्रिंग मांगिए, नई वाली स्प्रिंग के बराबर में इस स्प्रिंग को रख करके देख लीजिए, अगर आपको हाइट में डिफरेंस दिख रहा है तो आप दोनों स्प्रिंग्स नहीं ले आना, अगर सेम लग रही है तो आप पुरानी यूज़ कर लेना। उसके अलावा बात करी जाए इस बोल्ट के आगे कॉपर का वॉशर लगता है, जो कि इस केस में हम लोग नहीं निकाल पाए, वो अभी भी इसी में लगा हुआ है एंड उसको मैंने इंस्पेक्ट करके देखा था तो वो डैमेज नहीं है, लेकिन अगर यहाँ से थोड़ा बहुत oil वगैरह लीक हो रहा था पहले, इसको खोलने से पहले, तो आप उस वॉशर को change कर दें। ये कॉपर बुशिंग है, इसको इंस्पेक्ट करने का तरीका ये है कि आप अपनी फिंगर की हेल्प से इसके चारों तरफ रब करिए एंड फील करिए, अगर आपको कोई भी इंडेंटेशन मतलब कोई डेंट वगैरह कोई स्क्रैच वगैरह इस पर फील होता है तब तो आपको इसको change करना पड़ेगा, अदरवाइज ये परफेक्ट है। तो इस केस में ये परफेक्ट है तो इसको मैं निकाल भी नहीं रहा हूँ। आप चाहें तो इसको ये वाला जो सेक्शन है इसको अंदर की साइड से थोड़ा सा हीट करके इसको निकाल सकते हैं, बट अभी इसमें ज़रूरी नहीं है इसलिए मैं ऐसा नहीं कर रहा। उसके बाद बारी आती है डैम्पर रोड, तो इसको देखना है ये टूटी फूटी तो नहीं है। ये जो कट है वॉशर में ये नॉर्मल चीज़ है, इससे डर मत जाना। उसके अलावा अगेन ये स्प्रिंग टूटी भी नहीं होनी चाहिए एंड बाकी की जो चीज़ें हैं वो ऐसे ही चेक करने वाली हैं। एंड ये ओरिंग मैंने पहले बता दिया था, ये ओरिंग डैमेज नहीं होनी चाहिए, ये आपको मेक श्योर करना है, अदरवाइज फिर यहाँ से oil लीकेज होने के चांसेस रहते हैं। उसके अलावा बात करी जाए oil सील्स की, तो आप मेक श्योर करें जहां तक हो सके आप oil seal के साथ साथ जो डस्ट सील है उसको भी change करें, because ये काफ़ी ज़्यादा नेसेसरी स्टेप है। एंड जब सील्स की बात हम कर ही रहे हैं तो जो सील्स मैं यूज़ करने वाला हूँ वो हैं skf की तरफ से एंड ये इनकी नई पैकेजिंग है।
इनकी पुरानी पैकेजिंग कुछ इस तरीके से आती थी, इसमें थोड़े बहुत पायरेसी कंसर्न्स होने लग गए थे, तो उसके लिए इन्होंने इस पैकेजिंग को डिच करके इस पैकेजिंग की तरफ मूव ऑन कर लिया है। एंड ये इनके इंटरनेशनल लाइनअप को भी रिप्रेजेंट करती है। प्रोडक्ट आपको अभी भी सेम क्वालिटी का मिलने वाला है, इट इज़ जस्ट कि जो पैकेजिंग है उसको change करा गया है। तो अभी सील्स हैं उनको निकालते हैं एंड इंस्टॉलेशन की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जो स्पेसर लगता है उसको लगाने की बारी है। तो इसमें एक प्लेन साइड है एंड एक थोड़ी सी स्मूथ साइड है। तो जो साइड फील करने में स्मूथ है उसको हम ऊपर की तरफ रखते हुए इसको कुछ इस तरीके से प्लेस कर देंगे। एंड अभी बारी है जो oil seal है उसको इंस्टॉल करने की। तो यहाँ पर इन्होंने पुल टैब दे रखा है, उसकी हेल्प से इसको आप इजीली कुछ इस तरीके से पील ऑफ कर सकते हैं। एंड अभी इसमें जिस साइड आपको SKF India and थोड़े बहुत नंबर्स वगैरह दिख रहे हैं वो हिस्सा हमें ऊपर की तरफ रखना है एंड ये वाला जो सेक्शन है ये नीचे की तरफ रहेगा। तो ऊपर वाले सेक्शन में ये जो रिंग है सर्कुलर स्प्रिंग, इसको हमें बहुत ही ध्यान से निकालना है एंड यहाँ पर केयरफुली रख देंगे। अभी ये हिस्सा ऊपर की तरफ रखते हुए इसको लगाना है, बट लगाने से पहले इसको थोड़ा सा fork oil की हेल्प से लुब्रिकेट कर लेंगे, बाहर की तरफ से भी और अंदर की तरफ से भी। सबसे पहले इसको हाथ से इजीली जितना ये पुश हो सकता है उतना करेंगे, जो कि इस केस में लगभग यहाँ तक होता है। उसके बाद में जो हमारी पुरानी oil seal है उसकी हेल्प से इसको हम ऑल द वे इंसर्ट करेंगे। एंड यही रीज़न था कि मैंने इसको क्लीन करने के लिए बोला था। एक प्लास्टिक मैलेट या फिर रबर मैलेट की हेल्प से हमें इसको ड्राइव करना है। इसको ड्राइव करते टाइम हमें एक चीज़ मेक श्योर करनी है कि हम जो मैलेट है उसकी हेल्प से इवनली जो चोट है वो अप्लाई करें। एक ही एक जगह पर ज़्यादा हमें फोर्स अप्लाई नहीं करना है। जो oil seal है वो पूरी तरीके से इंस्टॉल हुई या नहीं ये पता करने के लिए यहाँ पर ये एक स्लॉट बना रखा है। इसको अगर हम क्लियरली देख सकते हैं पूरा 360, इसका मतलब ये है कि हमारी जो oil seal है वो प्रॉपरली इंस्टॉल हो चुकी है। डबल मेक श्योर करने के लिए हम ये जो सर्क्लिप है इसको इस स्लॉट में लगा करके नीचे की साइड पुश करेंगे एंड फिर इसको फ्लैट हेड की हेल्प से ऑल द वे नीचे की तरफ पुश कर देंगे। ये सर्क्लिप अगर पूरी अपने स्लॉट में अच्छे से फिट हो गई है, which means कि हमने जो oil seal है उसको सही से इंस्टॉल कर दिया है। तो अब बारी है हमारी जो स्प्रिंग जिसको हमने निकाला था उसको ध्यान से इसका जो प्रॉपर स्लॉट है उसमें फिर से फिट करने की, जो कि कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अभी हम जो डैम्पर रोड है उसमें इसकी जो स्प्रिंग है उसको लगाएंगे एंड उसके बाद इसको कुछ इस तरीके से होल्ड रखते हुए जो हमारी fork ट्यूब है उसमें इस साइड से इसको अंदर की तरफ स्लॉट कर देंगे एंड फिर हमारी जो fork ट्यूब है उसको हम नीचे की साइड करेंगे, थोड़ा सा इसको शेक करेंगे एंड जो हमारी डैम्पर रोड है वो कुछ इस तरीके से निकल जाएगी। अभी इसके आगे हमें ये जो बुश है इसको लगाना है, फिर हमें जो fork ट्यूब है उसके ऊपर अच्छे से fork oil लगाना है एंड फिर इसको एज इट इज होल्ड रखते हुए जो fork लेग है उसमें fork ट्यूब को हम इंस्टॉल कर देंगे ऑल द वे. एंड उसके बाद इसको एज इट इज रखते हुए जो 6 मिलीमीटर का एलन बोल्ट है उसको लगाना है। इसमें कॉपर वॉशर लगाना है बट बिकॉज वो अंदर पहले से लगा हुआ है तो इसलिए मैं नहीं लगा रहा। जितना हम हैंड टाइट कर सकते हैं उतना हैंड टाइट कर देंगे। एंड अभी बारी है जो डस्ट सील है उसको लगाने की।
So here we go. And ये change करना गाइज काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है because dust seal का मतलब ही ये है कि जो ऊपर की तरफ से जो सरफेस डस्ट आएगी, जो पानी आएगा, जो कीचड़ लगेगा, उनसे सबसे पहले ये बचाता है। उसके बाद में जो oil seal है वो काम करती है। तो अभी इसको कुछ इस तरीके से इंस्टॉल करते हैं एंड उसके बाद में ऑल the way यहाँ पर ले जा करके इसको प्रेस कर देंगे। तो हमने अच्छी क्वालिटी की oil seal, अच्छी क्वालिटी की डस्ट सील यूज़ करी है, तो उसकी वजह से हमारी जो सस्पेंशन है उसकी थोड़ी सी लाइफ और इंक्रीज हो जाएगी। अगर हम चीप क्वालिटी के पार्ट्स यूज़ करेंगे तो फिर सीधी सी बात है, अगर डस्ट सील चीप क्वालिटी की होगी, oil seal चीप क्वालिटी की होगी, तो वो जल्दी डैमेज होंगी एंड हमारी सस्पेंशन का काम और जल्दी आएगा। एंड साथ ही साथ ये दोनों चीज़ें डैमेज होती हैं उनकी वजह से, because oil के साथ में फिर मिट्टी है वो भी रब करेगी, सस्पेंशन आपकी काम करती रहेगी, तो ये जो ट्यूब है ये भी घिस जाएगी आपकी जल्दी, और ट्यूब जल्दी घिसेगी तो इसका खर्चा भी बढ़ जाएगा। तो जो skf की oil seal and dust seals हैं वो आप अपने नज़दीकी रिटेलर से परचेस कर सकते हैं। अगर आपको इनके बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो अभी स्क्रीन पर इनका नंबर फ्लैश कर रहा होगा, साथ ही साथ इनकी जो ईमेल आईडी है वो भी फ्लैश कर रही होगी, तो आप उसके थ्रू इनसे कॉन्टैक्ट करके इन प्रोडक्ट्स के बारे में और ज़्यादा डिटेल्स ले सकते हैं। एंड don't worry guys, मैंने बोला था ना कि दूसरी टिप बताऊंगा, तो वो मैं भूला नहीं हूँ, वो मैंने बचा के रखी है। तो जस्ट इन केस मैंने बताया ना आपको कि ट्रिपल टी पर इसको लॉक कर लो, फिर एक्सल नट की हेल्प से दोनों ट्यूब्स को लॉक कर लो, फिर ये जो बोल्ट है इसको लूज कर लो। अगर वो वैसे ना खुले तो क्या करना है, ये आपको स्पेशल टूल चाहिएगा उसके लिए, इसको यहाँ पर इंसर्ट करना है। ये बेसिकली क्या करेगा, ये डैम्पर रोड को रोक करके रखेगा उसकी पोजीशन पर। एंड इसको आप ऐसे रखते हुए इसको आप पलट लीजिए एंड उसके बाद में इस टूल की हेल्प से आप इसको, मैं तो टाइट कर रहा हूं लेकिन आप ऐसे लूज भी कर सकते हैं। एंड अभी इसमें fork oil डालना है, जितना मैंने लोगों से पूछा है तो इसमें 143 ml plus minus two ml, आप ये मान के चलिए कि 145 ml आपको इसमें जो fork oil है वो फिल करना है जब आप पूरा इसको ओवरहोल कर रहे हो तब। मेरे केस में मेरे को प्लेटिना का जो फ्रंट है वो कुछ ज़्यादा ही सॉफ्ट लगता है, तो मैं ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, बट स्टिल मैं 5 ml और डाला हूँ इसमें ज़्यादा, मतलब मैं 160 ml की ये बोतल आती है तो मैं 150 ml इसमें यूज़ करने वाला हूँ। तो इस बोतल में से मैंने 10 ml पहले से ही निकाल लिया है, तो अभी जो 150 ml fork oil है वो इसमें पोर कर देते हैं and we will be good to go. अभी हमें इंस्टॉल करनी है स्प्रिंग, तो स्प्रिंग की निकालते टाइम जो डायरेक्शन नीचे थी वही हमें नीचे की तरफ रखनी है, इस केस में ये वाली साइड। तो इसको कुछ इस तरीके से ड्रॉप करना है। ड्रॉप करते टाइम आपको जो fork ट्यूब है उसको ऊपर की तरफ लेकर के आना है। उसके बाद में जो स्पेसर स्लीव उसको लगाना है, तो इसमें ये वाली साइड नीचे की तरफ रहेगी, लगा दिया।
अब बारी आती है ये जो कैप है इसको लगाने की। तो इसकी जो ओरिंग है उसको भी fork oil से लुब्रिकेट करना है, तो मैं वो करता हूँ एंड फिर इसको लगाते हैं। कुछ इस तरीके से होल्ड करके रखेंगे एंड इसको हैंड टाइट कर देंगे। और कुछ इसी तरीके से जो दूसरी वाली सस्पेंशन है उसको भी Rebuild करना था, जो कि मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ। अब बारी आती है इनको मोटरसाइकिल में फिट करने की। तो वो प्रोसेस एग्जैक्टली उस प्रोसेस का अपोजिट है जो हमने इसको रिमूव करते टाइम करी थी। प्लस में हमें यहाँ पर ध्यान ये रखना है कि अभी ऊपर वाला बोल्ट या फिर कैप अभी पूरी टाइट नहीं है, ऐसे ही जो नीचे सिक्स मिलीमीटर का जो बोल्ट है वो पूरा टाइट नहीं है। तो इन दोनों को हमें टाइट करना है। कैसे? बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने इसको खोला था, बस खोलने की जगह भी जस्ट टाइट करना है। तो एकदम सेम प्रोसेस है, इसलिए दिखा करके आप लोगों का टाइम वेस्ट करके कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं इनको इंस्टॉल कर दूंगा एंड उसके बाद में अपनी जो बाइक है वो रेडी हो जाएगी। तो बस यही था इस वाली वीडियो के लिए गाइज। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, कुछ अगर अपने ओपिनियंस वगैरह हैं या कुछ सजेशंस हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर देना। And with that being said, फिर मिलेंगे कभी किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।